इस्रेल भले ही हम आसको तबहा और बर्बाद करने का दावा करें लेकिन हकीकत में इसराइल गाजा ये जुमें बिरी तरह से बस्ता जा रहा है कुछ सिपोर्ट से दावा करती है कि लेबनान के हिजबुला ने इरान के साथ मिलकर इसराइल के खिलाव बड़ी जंग शुमू करती है मर गया हमास अब लड़ रहा है हिजबुला इसराइली सीना के दावों के मुताब爵 क्के पैदालीज हमास के लड़ाकों में Siz लग भग दस हजार लडाके इसराइली सीना के हममारे जा चुके है 1300 सुरंगों में से 700 सुरंगे दबा करने का दावा इस्रैली सीना कर रही है उत्तरी गाजा की 40,000 इमार्ते दबा करने का दावा IDF कर रही है ऐसे हालात में अब हमास के बचे खुझे कमांडर और लड़ाके दावे कर रहे हैं कि भले ही जंग के मैदान में घाजा पट्टी और हमास को भारी नुपसान हुआ हो लेकिन अब घाजा में हमास का बदला हेजबुल्ला के लड़ाकों ने लेना शुरू कर दिया है ज़रा देखिए हेजबुल्ला के लड़ाके कितने बेरहम और घातक हमले इस्रेली सेना पर कर रहे हैं इस्रेल और हमास के बीच शिड़ी जंग में अब लबनंग सीमा से हेजबुल्ला भी इस्रेल पर अटैक जोरदार तरीके से करने लगा है हेजबुल्ला एंटी जैंक में साइले छोड़ रहा है इस्रेल की सेना आइडिया यानि इस्रेल डेफन स्पोर्स दोर मोर्चों पर लड़ रही है एक घाजा पट्टी और दूसरा लेबनन बॉर्डर बरातंकी संगठन हेजबुल्ला से इस्रेली मीडिया के दावों के मताबिक इस्रेल ने सतर से जादा हेजबुल्ला लड़ाखों को मार डाला है लेकिन हेजबुल्ला चीफ हसन नस्रल्ला की सीधी धमकी के बाद हेजबुल्ला ने सैक्णों रॉकेट से इस्रेल पर भीशन हमला कर दिया है पमों की विच्छादी चठाई बेरूट में लिया घाजा का बग्ला लेबनन की तरब से इसरेल के सेन ने चिकानों पर जबरदस्थ हमला हेजबुला ने किया है खबनों के मताबिक दक्षण में हमास के साथ युद्ध के बीच लेबनन द्वारा भारी बंबारी से उत्तरी इसरेल को जटका लगा है इसरेल की आईडियफ ने खुद माना है कि कुछी मिनटों के अंदर ही लेबनन की तरब से एक के बाद एक पच्चिस रॉकेट आगे गए है इसरेली सेना के मताबिक हेजबुला के रॉकेट सासा और शटूला की बस्तियों के बास गिरे है लेबनन की ओर से उतरी इसरेल पर हमले को बदले की कार्यवाई के तौर पर देखा जा रहा है ऐसा इसलिए है चुँकि आईडियफ ने दक्षुनी लेबनन में हेजबुला के कई ठेकानों पर भयंग कर बोला बारी की है इसके पहले हेजबुला ने दावा किया था कि उसने लेबनन की ओपर ओर रहे इसरेली अलबिट हरमेस 450 ब्रून पर सदा से हवा में मार करने वाली मिसाईल दागी है जनायतकारान जन्गी वहामियान अन्हा दर मन्तक पुश्दार मीदा हम के ता दीर नशदे जनायत जन्गी रजीम कुदक कुदकुच जहली मर गया हमास अब लड़ रहा है हिजबुला हिजबुला के पास ऐसे रॉकेट हैं जो इसरेल के किसी भी हिस्से को पैर्विट कर सकते हैं इसका अपना सक्षस्त्र विंड है जिसमें एक लाग से जादा लड़ा के बताय जाते हैं इसके अलाबा हिस्पुल्ला के पास तेड़ लाक मिसाइल होने का दावा किया जाता है हिस्पुल्ला लेपनन के सेना से भी जादा ताकतवर है इसके पास बैलिस्टिक मिसाइलें भी है हिस्पुल्ला हमास से ज्यादा संगठेत और ताकतवर है हिस्बुल्ला के पास इस्रेल से लड़ने का खूब तजूर्बा भी है उसके पास सबसे घातक आत्मलाती दस्ते हैं गुरिल्ला जुद में इसके लड़ा के माहिर बताय जाते हैं इस्रेल के एक प्रून ने 18 नवंबर को तड़के दक्षुनी लेबनन के शहर नवात ये के बाहरी इलाके में एक एल्लुमिनियम सन्यंदर पर दो मिसालों से सबरदस्थ हमला किया था जिस से हिस्बुल्ला को भारी नुकसान हुआ था इस्रेल के इस हमले को लेबनन समर्थित ग्रोप हिस्बुल्ला को जबाब के दोर पर देखा जा रहा है हम आपको बता दें, बीते एक महीने से जारी हमास, इस्राइल जंग में लबनन इस्राइल के खिलाब एस्लामी क्लेशों ने एक जुट होने की कोशिश की है लेकिन इस्राइली दाओं पेंचों के सामने अरब और मुस्लिम मुल्कों की सारी रणमीत इत्वास्ट होगे והיא נעשית בצורה מדויקת, סלקטיבית, אבל מאוד מאוד נחושה ככל שנעמיק את הפעולה הזאתי וככל שנגביר את הלחץ על החמאס ונשחוק עוד מפקדות, נפגע בעוד מנהרות, נחסל עוד פעילים ונוריד עוד ראשי ארגונים के खोलशा दवार जगवा, कख गदेला सिकुई इधर उत्तरी गाजा में भायानक तबाही और बरबादी मचाने के बाद से इस्राइली सेना ने कोहराम मचाना पर शुरू कर दिया है इस पार दख्षुनी गाजा को इस्राइली सेना तमाम वादों को तोड़ते हुए हमास के ठिकानों पर हमले कर रही है लगभग 18,000 हमले इस्राइली सेना वेस्ट बैंग, उत्तरी गाजा और दख्षुनी गाजा में किये है उत्तरी गाजा से भाग कर दक्षणी गाजा पहुँचे फिलिस्टीनियों पर दोहरी मार पड़ रही है ताजा खबर के मताबिक इसरेल ने एक बर फिर से जबालिया कैम्प पर भीशन हवाई हमला किया है इस हमले में 80 से जादा लोगों के मारे जाने की रिपोर्ट है सबालिया में हमास ने दिखाया सफीद जंडा ल councilmen इसले एक बार किन्से हम में गास भीशन होगो शबा झीझा वे कों आर झीश fazer Hinterona law पर लोगए उनला खर से जो खिला तपक सम्हाई उनलोगैल उनलोगै अत्सान उनलोगै折yang syncsांaman पर दें माम हमत्त बालाई आपका से उसानी मीडिया रिपोर्ट्स के मुदाबिक 18 नवंबर के सुबर जबालिया रिफ्यूजी कैम्प में संयुक्त राश्रोद्वारा संचालित एक स्कूल पर एर स्ट्राइक होई इस हमले में 50 लोग मारे गए वहीं ये दूसरी बिल्डिंग पर भी हमला हुआ जिसमें एक ही परिवार के 32 लोग मारे गए इनमें 19 बच्चे भी शामिल है इस्रैल और हमास के बीच चल रहे युद में मरने वालों की संख्याल लगातार बढ़ती जा रही है 12,000 से जादा लोग मारे जा चुके हैं हालात ये हो गए हैं कि उत्तरी गाजा में बचे फिलिस्तीनियों के बूखे मरने की नौपत आ चुकी है जबकि हमास के लड़ाके सफीद जंडा दिखा कर अपनी जान बचाने की कोशिश कर रहे हैं कुछ खबरों में दावा किया गया है कि तबाह घाजा में मर रहे लोगों के पास खाने को कुछ नहीं बचा है प्याज खाकर फिलिस्तीनी अपनी जान बचाने की कोशिश कर रहे हैं गाजा के गोदाम में रखा हुआ सैक्णों टन प्याज इस वक्त उत्तरी गाजा में लोगों को भूख से बचाने में इस्तिमाल हो रहा है। लेकिन सवाल उठता है कि आखिर प्याज खाकर फिलिस्तिनी कब तक अपनी जान बचा पाएंगे। मर गया हमास अब लड़ रहा है हेजबुल्ला इधर इरान के राश्यबदी सैयद इबराहिम रैसी इस बात से खौफ में आ चुके हैं कि हमास को इसरेल दोड़ा दोड़ा कर मार रहा है। इस बुल्ला के कमांडरों की टार्केट टिलिंग इसरेल कर रहा है और मुस्लिम मुल्क सिर्फ बयान बाजी कर रही है। जमीन पर एक भी मुस्लिम मुल्क इसरेल के खिलाब बड़ी जंग करने को अभी तक तयार नहीं हुआ है। हमास की पॉलिटकल विंग का चीफ इसमाईल हानिया कतर में बैठ कर सिर्क बयान बाजी कर रहा है। लेकिन खुड गाजा के आसपास भी पॉटक नहीं रहा है। इधर इसरेल के प्रधान मंत्री से लेकर रक्षा मंत्री तक इसरेली सैनिकों के बीच दावा कर रहे हैं। कि हम हमास और उसके समर्थन करने वाले हर लडाके को चुन-चुन कर मार रहे हैं। और मारते रहेंगे। इसरेली सेना ने नाशनल सेक्योर्टी वोर्स के कमांडर मेजर जन्रल जिहाद मुहिसिन और उसके पूरे परिवार का सफाया इसरेल ने हवाई हमले में कर दिया। इरान, लेबनन, सीरिया, जॉर्डन और तुर्की के दम पर हमास भले ही इतरा रहा हो। लेकिन इसरेल ने देखा दिया है कि चाहे हमास हो या फिर हेजबुला, इरान चुन चुन कर एक एक दुश्मन को दबा कर देगा। जड़ा इसरेल की आईडिया के हवाई हमलों के इस वीडियो को देखिए। घाजा पट्टी और वेस्ट मेंट में हवाई हमलों में फिलिस्तीन और हमास के लोगों की इमारतें तर्बूज की तरब फट रही हैं। इसरेल के तूफानी हवाई हमलों में बमों के धमा के ऐसे इमारतों को उड़ा रही हैं। कि जैसे तूफान में पेड़ ओकाता है। सबालिया में हमास ने दिखाया सफीर जंडर। हमास और हिजबुल्ला की तबाही के इन तस्वीरों ने अरब देशों में भयंकर गुस्सा भर दिया है। इस वक्त 22 अरब मुल्क इसरेल के खून के प्यासे हो चुके हैं। इसरेल, हमास और हिजबुल्ला के बीच मची खूनी जंग हर दिन और खूनी होती जा रही है। अब तक जंग में दोनों तरफ से 12,000 से जादा लोगों की जान जा चुकी है। उधर घाज़ा पट्टी में होई बंबारी में 11,000 से जादा लोगों की मौट हो चुकी है। आईटी अपने घाज़ा पट्टी में 16,000 से जादा हमास के ठिकानों को तबाह कर दिया है। हमास और हिजबुला दूनों का मकसा देख है। दूनों इसरेल को दुनिया के नक्षे से मिटाना चाहते हैं। हिजबुला ने उत्तरी इसरेल में नरसंगार करने के लिए 5000 स्पेशल लड़ाकों को तयार किया है। जो पलक जपकते ही इसरेली लोगों को मार सकते हैं। इसलिए लेबनन बॉर्डर पर इसरेली सेना ने 2 किलोमेटर के इलाखे में मौझूद गाउं से इसरेली लोगों को हटा दिया है। इसरेल भी जानता है कि हमास और हिद्बॉल्ला के साथ साथ 57 मुस्लिम देशों से भी उसे जंग करनी पड़ सकती है। इसलिए बाइडन ने नितन्याहू का सीना ठोकते हुए इशारा किया है कि आइसिस से भी ज़्यादा खतरनाप हो चुके हमास के सफाय में अमेरिका इसरेल का साथ देगा। अब घाजा जंग अरब युद्ध बनाम युरब युद्ध हो चुका है। हमास के साथ इरान और हिजबुलाद जबरदस तरीके से दे रहे हैं। इसरेल भी जानता है कि इरान के 5.75 लाग सैनकों से जंग करना ज़रा भी आसान नहीं है। जबकि हिजबुलाद के 65,000 लडाके इसरेल को तबाह करने पर आमादा है। इसरेल के पास सिर्फ 1.73 लाग सैनक हैं। इसरेल की 4.65 लाग के रिजर्व फोर्स को जोड़ कर भी इसरेल इरान के आसपास नहीं ठिकता है। अब देखना होगा इसरेल हमास और हिजबुलाद से कैसे निपड़ता है।